Hello guys, welcome back to my YouTube channel. तो मेरी वेज रसोई में आप लोगों का स्वागत है। आज की जो मैं रेसिपी लेके आई हूँ वो है बहुत ही झटपट से जल्दी बनने वाली बिल्कुल होटल स्टाइल चाउमीन, जो कि दिखने में जितनी टेस्टी लग रही है ना उतनी ही खाने में भी टेस्टी है। तो चलिए मैं इसकी रेसिपी आप लोगों के साथ शेयर करती हूँ। तो सबसे पहले हमें चाउमीन को बॉईल करना है। तो बॉईल करने के लिए मैंने यहाँ एक बर्तन लिया है और मैंने इसमें पानी डाला है और पानी हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब मैंने इसमें चाउमीन को बीच में से तोड़ के डाल देना है और तीन से चार मिनट हमें इसको पकाना है। तो तीन से चार मिनट हो गए हैं, देखिए हमारी चाउमीन पक गई है। तो अब हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो इसको काफ़ी आप सावधानी से लीजिएगा क्योंकि ये काफ़ी गर्म रहती है। तो ये देखिए पक गई है। हमें इसको ज़्यादा नहीं पकाना है, बस इतना ही पकाना है। अब हम इसका सारा पानी निकाल लेते हैं और इसको ठंडे पानी से, बिल्कुल फ्रिज के पानी से इसे धो लेते हैं। तो ये देखिए मैंने अपनी चाउमीन को अच्छे से धो लिया है। ये देखिए कितनी बिल्कुल एक एक दाना इसका अलग अलग है, बिल्कुल भी नहीं चिपकी है ये, वो काफ़ी परफेक्ट पकी है। तो बस हमें इसको इतना ही पकाना होता है। तो अब हम मैंने यहाँ कुछ वेजिटेबल्स ली हैं, उसमें मैंने ली है प्याज, हरी शिमला मिर्ची और टमाटर। आप लोग चाहो तो कोई भी वेजिटेबल्स यूज़ कर सकते हैं। आप लोग पत्ता गोभी ले सकते हैं, शिमला मिर्ची रेड और येलो कलर की आती है वो ले सकते हैं। तो मेरे पे यहाँ पत्ता गोभी नहीं था तो मैं वो नहीं डाल रही हूँ। तो अब मैंने यहाँ एक कढ़ाई में रिफाइंड ऑयल लिया है, दो बड़े चमचे रिफाइंड ऑयल है। हमारा अच्छे से गर्म हो गया है। तो अब हम इसमें अपनी सारी सब्जियाँ डाल के इसको दो से तीन मिनट पकाएंगे। हमें ज़्यादा नहीं पकाना क्योंकि इसमें सब्जियाँ थोड़ी कच्ची सी ही रहती हैं, सब्जी ही अच्छी लगती हैं। तो अब हमें जो सॉस चाहिए वो है ये विनेगर चाहिए हमको, सोया सॉस चाहिए और चिली सॉस चाहिए। इन्हीं सॉस की हमें चाउमीन बनाने में ज़रूरत पड़ती है। तो हमारी ये सब्जियां पक गई हैं। इसमें थोड़ा सा नमक और थोड़ा सी काली मिर्ची ऐड कर देती हूँ, जिससे कि इसमें हमारी सब्जियों में थोड़ा सा फ्लेवर आ जाए। तो हमारी सब्जी जैसे कि ये पक गई हैं। तो अब हमने जो चाउमीन उबाल के रखी थी वो चाउमीन अब हमें इसमें ऐड कर देनी है बिल्कुल अच्छे से। ये देखिए एक एक चाउमीन खिली खिली है। तो अब मैं इसमें दो चम्मच विनेगर डालना है और ये थोड़ा सा चिली सॉस, आप जितना तीखा पसंद करते हैं उस हिसाब से इसको डालिए। और ये थोड़ा सा सोया सॉस कलर के लिए दो चम्मच सोया सॉस। अब हमें इसको अच्छे से टॉस करना है। हमें इसको अच्छे से टॉस करना है। तो अब मैं इसमें स्वाद अनुसार नमक ऐड करती हूँ और ये थोड़ी सी काली मिर्ची और ऐड करती हूँ और इसको अच्छे से मिलाना है। इसमें जो भी कमाल है ना वो मिलाने का ही है। इसको अच्छे से टॉस करना है। और ये देखिए हमारी चाउमीन बनके बिल्कुल तैयार हो गई है और ये कितनी टेस्टी लग रही है, बिल्कुल यम्मी लग रही है। तो चलिए अब हम इसको सर्व करते हैं। हमारी ये चाउमीन बनके बिल्कुल तैयार है। ये देखिए कितनी टेस्टी यम्मी लग रही है और बच्चों को तो ये काफ़ी पसंद आती है। तो आप लोग भी ट्राई कीजिए, काफ़ी सिंपल रेसिपी है। घर पे आप इसको बिल्कुल ऐसे ही बना सकते हैं। और आप लोगों को यदि मेरी रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिए। और यदि आप लोगों को मेरी ये चाउमीन काफ़ी अच्छी लगती है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताना। अब मैं नेक्स्ट वीडियो में मिलूंगी नई रेसिपी के साथ। तो आज के लिए थैंक यू.